नमस्कार, अगेंस्ट करप्शन 99 में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। चलिए आज हम लोग जानेंगे, यदि कोई भी दिव्यांग किसी भी राज्य के हों, वो भारत सरकार के सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्रालय में आवेदन देकर मोटर चालित tricycle प्राप्त कर सकते हैं। तो आवेदन कैसे लिखेंगे इसके बारे में आप लोग जानकारी प्राप्त करेंगे। ध्यान रखेंगे, भारत सरकार केंद्र सरकार की तरफ से 80% से ऊपर वाले दिव्यांग को निःशुल्क मोटर चालित tricycle दी जाती है, लेकिन इनके कुछ शर्तें हैं। पहला शर्त तो यही है कि 80% से ऊपर की दिव्यांगता हो। दूसरा हो जिनकी आय, जिनके परिवार की सालाना आय दो लाख रुपये से कम हो तथा वे भारत के नागरिक हों। यह ध्यान देना पड़ेगा आप लोगों को। अपना U D I D card, आय प्रमाण पत्र, दिव्यांगता प्रमाण पत्र, फोटो के साथ संलग्न कर इस तरह आवेदन लिखेंगे। आप लोग देख रहे हैं। सेवा में श्रीमान अवर सचिव, सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्रालय, भारत सरकार। विषय में लिखेंगे, मुझ दिव्यांग को मोटर चालित tricycle दिलाने के संबंध में महाशय सविनय निवेदन है कि मैं अपना नाम, पूरा पता, पिन कोड सहित लिख देंगे। मैं जो जिस भी कारण से आप दिव्यांग हैं, चालित दिव्यांग, जिनका कमर से नीचे की दिव्यांगता हो लेकिन हाथ ठीक होना चाहिए, उस तरह का ही दिव्यांगता को दिया जाएगा मोटरसाइकिल चालित tricycle. मैं कमर एवं पैर से दिव्यांग बेरोजगार छात्र हूँ, या जो भी आप लोग हैं पढ़ लिख रहे हैं या जो कुछ रोजगार के लिए तीन किलोमीटर से अधिक दूरी तय करते हैं तो उन्हें मोटर साइकिल tricycle दी जा रहेगी। मेरी दिव्यांगता नब्बे परसेंट है, जिस कारण मैं चलने में असमर्थ हूँ। मेरे माता पिता की वार्षिक आय मात्र नब्बे हज़ार रुपये है। मैं दिव्यांग के सहायतार्थ बारह वर्षों से सामाजिक कार्य करता आ रहा हूँ एवं बच्चों को शिक्षा से जोड़ने का कार्य करता आ रहा हूँ। मेरे घर जिला मुख्यालय से आठ किलोमीटर दूरी पर है, जिस कारण मुझे आने जाने में अत्यंत कठिनाई का सामना करना पड़ता है, इसलिए मुझे मोटर चालित tricycle की सख्त आवश्यकता है। अतः श्रीमान से करबद्ध प्रार्थना है कि मुझे मोटर चालित tricycle दिलाने की कृपा की जाए, जिससे मैं शीघ्र मुख्यालय जाने में समर्थ हो सकूं। इसके लिए मैं श्रीमान का आजीवन आभारी बना रहूँगा। अपना हस्ताक्षर, मोबाइल नंबर, डेट दे देंगे। इसके साथ दिव्यांगता प्रमाण पत्र, U D I D card, Aadhaar card और आय प्रमाण पत्र जरूर देंगे। आप लोग ध्यान रखेंगे, आय प्रमाण पत्र दो लाख रुपये से नीचे का होना चाहिए तो उन्हें निःशुल्क मोटरसाइकिल tricycle दी जाएगी। और कहाँ भेजेंगे, इस तरह आवेदन लिख के आप एक रजिस्टर डाक से भेज देंगे। यहाँ आप लोग देखें, टू लिखे हैं, सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय, दिव्यांग सशक्तिकरण विभाग, भारत सरकार, पंडित दीनदयाल अंत्योदय भवन, सी जी ओ, नई Delhi one one zero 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 three. यह पते है, इसी पर पता पर भेजेंगे और फॉर्म में अपना पूरा नाम, पता, मोबाइल नंबर सहित इधर लिख देंगे। जब आप लोग इस पते पर भेजेंगे पत्र तो वहाँ से एक आदेश होगा। आप लोगों को मैं दिखा रहा हूँ, इस तरह का एक आदेश एलिमको को भेजा जाएगा। देख रहे हैं, सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय का है यह आदेश है। मैंने एक आवेदन किया था जिनमें मेरा तीसरे नंबर में नाम है, आप लोग देख रहे हैं। यह पांच व्यक्तियों का एक साथ आदेश पारित हुआ था केंद्र सरकार की तरफ से। यह भारतीय कृत्रिम अंग निर्माण निगम ALIMCO, जीटी रोड, कानपुर, उत्तर प्रदेश को भेजा गया था और मुझे भी प्रतिलिपि जानकारी हेतु भेजी गई थी। फिर एलिमको से मुझे पुनः एक पत्र आया जांच कराने के संबंध में। इसमें भी मेरा तीन नंबर में नाम है, आप लोग देख रहे हैं। इसमें दिया गया है कि आप जो है किसी भी दिन दस बजे से लेकर चार बजे तक शाम में इस पते पर आ सकते हैं। ध्यान देने की बात इसमें यह है कि जिनका आय कम है, अधिकतम दो लाख रुपए वार्षिक से कम है, उन्हें निःशुल्क दी जाएगी। जिनकी आय दो लाख रुपये से अधिक होगी तो उन्हें आधा शुल्क देना पड़ेगा। और जो खुद खरीदना चाहते हैं या जिनकी आय अधिक है तो उन्हें सशुल्क यह उपलब्ध कराया जाएगा। शुल्क के रूप में उन्हें बयालीस हज़ार रुपये की राशि देनी होगी। तो आप लोग ध्यान रखें कि अपना आय प्रमाण पत्र ज़रूर बनवा ले लेंगे और अपना दो पासपोर्ट साइज का फ़ोटो लेंगे, निवास प्रमाण पत्र, Aadhaar card, voter card, ration card जो भी हो, जिससे आप प्रमाणित हो सके कि भारत के नागरिक हैं। यह आवेदन देने के बाद यह प्रक्रिया शुरू होती है। फिर यहाँ जांच करवाने के बाद आपको वेरीफाई किया जाएगा।
आप सही में अपना आवेदन दिए हैं और आपके सारे डॉक्यूमेंट सही हैं। यह है दिव्यांगता प्रमाण पत्र, आप लोग देख रहे हैं, यह मेरा है, नाइन्टी परसेंट है इसमें भी। यह U D I D card है, आप लोग देख रहे हैं। यह जाति प्रमाण पत्र मैंने भी लगा दिया था। यह है निवास प्रमाण पत्र मैंने लगाया था और यह है आय प्रमाण पत्र भी मैंने लगाया था। आप लोग देखें, इस प्रकार करके हम लोग निःशुल्क भी मोटरसाइकिल, tricycle बैटरी युक्त ले सकते हैं। सभी दिव्यांग भाई एक दूसरे को इसे शेयर करेंगे, जिससे हर भाई इसका लाभ उठा सके। जय हिंद।